स्पीड है हाई हाई फ्रम माई प्लेस और मैं एक तैयार हूँ फोगलू तैयार है सुजवाई भी तैयार है पर ए नियू राइट आज वोटिंग था और मैंने सुबह सुबह उठके वोट कर दिया अपना डेमोकरिटिक राइट पूरा किया अगर मंदल तक मैं पहुंच जाता हूँ तो मेरे लिए अच्छा होगा रिजन बहुत सेंपल है क्योंकि यहां से मंदल इस अल्मोस्ट अल साड़े चार सु किले मीटर सुबह सुबह का मौसम थोड़ा थोड़ा गर्मा हट थोड़ा थोड़ा थड़ा थड़ा हट मुझे लग रहा है अब अपन करेगा ब्रेकफास्ट तो अपन कर रहा है ब्रेकफास्ट और ब्रेकफास्ट मेरे लिट्टी पैक करा के लाया था यह दो लिट्टी है यह दो यह रिट्टी सही है यह गलत क्योंका रात सा पैकरा हुआ है चीर्स हुम् ठीक है यह काम कल जाए चिल्चलाहत गर्मी में लिट्टी खाके थोड़ा सा सुस्ता के मैं आगे निकल चरा उत्रखंड की और देभूबी उत्रखंड में आपका स्वागत है कोलनात हर हर गंगे रिशिकेश रेकरीबन 15-20 किलो मेटर दूर और यह हाल है स्पीड होगा क्या स्पीड नॉमल होगा फुल कर दो यहां पर आके ट्रकों का बीच में ट्रकों का गुंडा घर्दी में फज गया है गर्मी है भाई बहुत ज्यादा गर्मी है भीग गया फोगलू का मेटर 46 डिग्रीड दिखा रहा है रिशिकेश की भीडवर वाली गलिया से निकल के अभी पाहड़ो वाली गलिया में आ गया है नो ट्राफिक नो जंजट नो नाथिंग कुछ नहीं है बस मुझे बहुत तकड़ा सा प्यास लग रहा है काई पर गन्य का जूस बगरा दिख जाय तो वहीं पर बैठके थोड़ा सा टाइम पास कर लेंगे जो भी जा मिले धूप में मिले जाओ की ठंडी साए है थाट यहां पर रुक के थोड़ा सा मजल ले लेते हैं पानी का जासी दा ग्रीन वाटर चारो तरफ ओ वड़ा प्लेस मैं वड़ा प्लेस रास्ते में मुझे एक छोटा सा हनुमान जी का मंदिर मिलिया जहां पर वें फोगलो को कड़ा करके थोड़ा सा नजारा लेने के लिए थोड़ा सा ठंडा में सुस्ता लिया फोगलो बहुत मस जगा है क्यां सुझा है जगा ठिक लगा तेरे को अच्छा लगा है चला चलते हैं लेट्स गो चीर्स ठंडा ठंडा कोल रिंग्स, मिक्स बेज और रोटी इतना गर्मी एतना धूप है त्वाधा थक्टावट लगड़ा है तो कोई बात नहीं अपना एसी साथ में है अपने चैकेट को उपर पानी डालेंगे और आगे निगलेंगे यह मेरा एसी है गर्मी में एसी साइट कान कि यहां से लेफ्ट लेगा स्वर्ड रूद्र प्रयाग बाइपास रोड यह राइट को पद्री में आउस के लिए जा रहे हैं और इधर है कि मैं चूप्ता चूंगनाज जी मकूमट इस तरह के लिए निकल जाऊँगा शाम को चार बच के दस मिनट हुए हैं लेट तो अपन भर भर के हुआ है इतना सही बनाया है पेंटिंग वाई है यह चूप्ता 44 किलो मेटर मुकूमट 16 किलो मेटर अब यह एक नया रास्ता खुला यहां से देखते हैं एक रास्ता में है क्या गुस्ते के साथ बंदरों का दर्शन बहुत बड़ी है चलते हैं च शुषील एकदम नहीं नविली टर्मेक का महका रहा है वह वह सुपर्ब होशवाल का खबर का बीटिफुल नैच्रेल ब्यूटी दिस एज देखो खली देखो शायद इस सीद लिए मैं इस जगह में बार बार आता हूं ओ-अ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-वाड़ बीडिफुल प्लेश मैं जितना अच्छा रास्ता उतना ही अच्छा मन और अंद्रिश्या शाम के साढ़े पांच बजरे हैं सुरियास्त होने का टाइम हो रहा है और मैं एक बहुत ही बढ़िया जगह से जा रहा रहा हूं इसलिए उसको पुद्री लगण हो डिया इंपार पहुझ गया मकूमथ यहां पर टूनाजी का दर्शन करने को मिलेगा मुझे जै बाव तुग नदित और मैं पहुंच लिए तूगनदी का मन्दीर समने ला-जी क्षैम कि वाइक मैं यहाँ पर फ्रक्रा करें कि श्राम केवाज़ करें और माश्रा मकोमठ पहुंच ग करने जा ुह कु header करेंगे हैं उसकेर सोचंगा आगे क्या करना है वैसे मुझे गोपिश्वर मंडल के तरफ जाना है जो कि यहां से मेरे खाज़े दो तीन इंटेगा रास्ता होगा आई डोट नो पूछना पड़ेगा फिर वहां से जाएंगे क्या करेंगा बदा निया विश्राइब वैसे टूंगनाज जी वर्ल्ड का हाइस्ट शीवा टंपल है लेकिन अभी फिलाल टूंगनाज जी को नीचे मकुमट में रखा गया है जहां पे ये साल के छे मैने रहते हैं बाकी साल के छे मैना जैसे में से लेके ऑक्टोबर के आसपस तक ये उपर पहाड़ों में रह जात हैं मैं मकुमट में टूंगनाज जी का दर्शन करने के लिए पहुँच गया और शाम के आर्तिक टाइम हो रहा था और फिलाल मेरे सिवा इस जगह में और कोई भी नहीं था तो इसलिए मुझे भरपूर वो आनन्द मिला जो कि एक एकांत में एक मंदिर के साथ किसी पर मिल लगता है इतना शांती कि क्या बताओं आस पास में कोई भी नहीं था सो दैट मैं यहां पे कुछ दिर बैढ़ गया बाबा को दर्शन के लिए और उसके बाद पूजा करने के बाद मैं पंडिक जी से थोड़ा से गुफतकु कर लिया थोड़ा सा मन का बोज हलका कर लिया उनके सामने और आगे निकलने का तैयारी में जुट किया मैं बाबा का दर्शन हो गया अभी चालिस मिनट हो रहा है और मैं अभी मंदिर से नीचे उतर रहा हूं मंदिर के जो फुजारी थे उनसे बात कर रहा था मैं उनसे पूछ रहा था कि आगे मुझे गोपेश्वर त तो उन्होंने सजेशन दिया कि आप चोपता में उतर जाओ रुख जाओ चोपता यहां से करीबन 30 km के असपास होगा